किसी लड़की के साथ bjp के कार्यकर्ता ऐसे बदतमीजी करेंगे क्या? आप अपनी इस ट्रेन को अपनी बपौती मानेंगे?
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin kumar. लड़कियां चिल्ला रही थीं कि नरेंद्र मोदी के वंदे भारत को भाजपाइयों ने उद्घाटन के दिन ही बना दिया कुचलदे भारत। और आरोप लगाने वाले भी कौन? सोशल media के इन्फ्लुएंसर्स, जिनका दावा है कि उनको तो खुद सरकार के लोगों ने बुलाया था, हमको तो मोदी जी का प्रचार करने के लिए बुलाया गया था, लेकिन भाजपा के गुंडों ने हमारे साथ ऐसा सलूक किया कि लड़कियां सहम उठी।
दे रही थी, मेरे यहाँ पे लगी है।
बताइए। हाँ, हमारा वीडियो है,
अखबारों में बड़ा बड़ा इश्तिहार छपा कि मोदी जी तीन तीन वंदे भारत ट्रेनों का उद्घाटन करने वाले हैं, merrut लखनऊ, दूसरा मदुरई बंगलुरु और तीसरा चेन्नई नागरकोइल। इसके प्रचार प्रसार के लिए सोशल media के इन्फ्लुएंसर्स को भी आमंत्रित किया गया, क्योंकि यह भेद खुल गया था कि merrut लखनऊ रूट पर जो वंदे भारत चलाया गया है ना, उसमें तो रफ्तार ही नहीं है। जो रफ्तार साधारण मेल एक्सप्रेस रेलगाड़ियों की है वही रफ्तार वंदे भारत की है, बल्कि शताब्दी एक्सप्रेस की रफ्तार तो वंदे भारत से बहुत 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 ज्यादा है। तो आदमी तीन सौ रुपए वाली यात्रा तेरह सौ रुपए में क्यों करे, दालमोट खाने के लिए? हाँ, तो सोशल media वाले माहौल बनाने आए थे, या कहिए बुलाए गए थे माहौल बनाने के लिए। चलो बुलावा आया है, साहब ने बुलाया है। लेकिन जब वो वंदे भारत में बैठे और ट्रेन को देखने लगे तो पता चला कि ट्रेन पर तो भाजपाइयों ने कब्जा कर रखा है। और इसके बाद सोशल media वालों में और भाजपा वालों में जो दनादन हुआ कि पूछिए मत। हंगामा इतना बढ़ा इतना बढ़ा कि पुलिस वालों को बीच में आना पड़ा। लेकिन वो सुनती किसकी? एक तरफ भाजपा वाले खुद थे और दूसरी तरफ उनके बुलाए हुए मेहमान। और मेहमानों का आरोप है कि मोदी जी के बारातियों का स्वागत सुगंधित मसाले से नहीं, लप्पड़ झप्पड़ से हुआ।
समझे? तो पीपल bjp वाले लोग ऐसा इस ट्रेन पर कब्जा करना चाह रहे हैं कि उनकी ट्रेन है, they want कि उनकी ट्रेन है, हम उनके केबिन से आने निकले। आप अपनी इस ट्रेन को अपनी बपौती मानेंगे?
तो कहने का मतलब यह है कि merrut से लखनऊ के बीच चली वंदे भारत की बोहनी ही बवाल से हुई। ट्रेन चलने के बाद कुछ यूट्यूबर्स और इन्फ्लुएंसर्स के साथ आई लड़कियों ने शिकायत की कि उन्हें छेड़ा जा रहा है। हंगामा तब और बढ़ गया जब भाजपा के कार्यकर्ताओं पर ही सोशल media इन्फ्लुएंसर्स आरोप लगाने लगे कि वो लड़कियां छेड़ रहे हैं। ट्रेन में यूट्यूबर साथियों के साथ सफर कर रही लड़की ने सीधे सीधे भाजपा कार्यकर्ताओं पर बदसलूकी का आरोप लगाते हुए जमकर हंगामा किया।
खाने पीने के लिए लेने जा रहे थे, नहीं लेने जा रहे थे तो किसी अंकल ने, उनकी उनकी वीडियो भी है मेरे पास, किसी अंकल ने हमें बोला क्या जा रहे हो, एक मिनट, तुम लोग कहाँ जा रहे हो, ये भाजपा का कैबिन है। हमने बोला हम खाना लेने जा रहे हैं, हमें जाने दो। नहीं यहाँ से नहीं जा सकते, जाओ यहाँ से। तो इसने बोला कि भैया हम खाना ही तो लेने जा रहे हैं, तो हमें हमें वो जाने नहीं दे रहे थे। फिर हम वो बोले तुम मुझे जानते नहीं हो, मैं भाजपा का कार्यकर्ता हूँ। तो बोला हम तो नहीं जानते। फिर उन्होंने हमें जाने दिया। फिर जब हम वापस आ रहे थे उन्होंने हमें फिर रोक लिया। फिर वहाँ पे वो बहस करने लगे और फिर हमें धक्का दिया।
इसके बाद तो यूट्यूबर्स भड़क गए। लेकिन जो हैरानी की बात है वो ये कि पुलिस और स्टाफ ने किसी के भी खिलाफ कार्रवाई करने से हाथ खड़े कर दिए। इन्फ्लुएंसर्स ने साफ कहा कि उनके पास घटना के पूरे वीडियो फुटेज हैं, लेकिन न भाजपाइयों के चेहरे पर कोई शिकन थी और न पुलिस के चेहरे पर। अब मोदी जी के चलाए हुए वंदे भारत ट्रेन में हंगामे और छेड़खानी का वीडियो सोशल media पर तेजी से वायरल हो गया।
जब हम वापस आ रहे थे उन्होंने हमें फिर रोक लिया, फिर वहाँ पे वो बहस करने लगे और फिर हमें धक्का दिया कि तुम ये बार बार आना जाना क्यों हो रहा है यहाँ से।
मेरा चैनल का नाम नहीं जानते तो
नहीं मैं नहीं जानती, bjp bjp के कार्यकर्ता है कि इस कैबिन में कोई नहीं आ सकता।
bjp का कार्यकर्ता है,
आज मेरे पास वीडियो भी है।
ये
ये
ये ये देखिए वीडियो कैसे बदतमीजी कर रहे हैं।
ये देखिए बदतमीजी कैसे कर रहे हैं,
मतलब किसी लड़की के साथ bjp के कार्यकर्ता ऐसे बदतमीजी करेंगे क्या?
धक्का मुक्की चल रही है पूरी।
कहानी कुछ यूं है कि वंदे भारत के पहले दिन यात्रा फ्री थी, तो फ्री का मजा लेने के लिए कुछ छात्राओं के साथ media कर्मी और सोशल media इन्फ्लुएंसर्स भी बुलाए गए। लेकिन न लड़कियों को पता था, न media कर्मियों को और न इन्फ्लुएंसर्स को कि फ्री यात्रा और फ्री खाना के साथ लप्पड़ झप्पड़, धक्का मुक्की और बदसलूकी भी फ्री है वंदे भारत में। हालात उस समय बिगड़ गए जब खाना लेने के लिए जा रही एक लड़की ने कुछ भाजपा कार्यकर्ताओं पर बदसलूकी और धक्का देने के गंभीर आरोप लगाए। भाजपा वालों को पहले तो लगा कि चलते वंदे भारत में छेड़खानी का यह मामला इंटरनल रहेगा, आपसी, लेकिन जैसे ही उन्हें एहसास हुआ कि ये तो सोशल media पर पसर जाएगा, वैसे ही वो मामले की लीपापोती में लग गए।
तान्या अभी हम अपने कैबिन से लास्ट वाले डोर से कुछ खाने पीने के लिए लेने जा रहे थे, नहीं लेने जा रहे थे तो किसी अंकल ने उनकी उनकी वीडियो भी है मेरे पास, किसी अंकल ने हमें बोला क्या जा रहे हो।
लड़की के समर्थन में आए यूट्यूबर्स किसी भी तरह से शांत होने को तैयार नहीं थे। भाजपा के दोनों कुनबे एक दूसरे के लिए बेहद आत्मीय रिश्ते स्थापित करते हुए नजर आए। ट्रेन में मौजूद सुरक्षा गार्डों ने किसी तरह से स्थिति पर काबू करने की कोशिश की, लेकिन यह न होना था और न हुआ। लेकिन दोनों पक्षों को लग गया था कि उन्होंने महामानव की इज्जत के फलूदे तो उड़ा ही दिए। मोदी की शान के बचे खुचे चीथड़े रेल हादसा मंत्री के महकमे के अफसर ने खुद उड़ा दिए।
इनॉग्रल रन होता है, थोड़ा उत्साह ज़्यादा होता है, थोड़ा सा एक्साइटमेंट ज़्यादा होता है, तो कभी कभी छोटी घटनाएं हो जाती है।
इसी को शास्त्रों में कहा गया है सरकार की मासूमियत। मोदी जी को इसको सीधे पद्मश्री दे देना चाहिए। मतलब मोदी सरकार के लिए लड़कियां छेड़ना शर्मिंदगी का नहीं, गर्व का मामला है, क्योंकि भाजपा के लोग बेहद उत्साह में थे और मोदी के रेलवे के मुताबिक लोग जब उत्साहित हो जाते हैं तो लड़कियां छेड़ देते हैं, उन्हें छू देते हैं, एक्साइटमेंट में नोच लेते हैं।
और ये सब बहुत मामूली बातें हैं। तो स्वागत कीजिए मोदी सरकार के नए फॉर्मूले का, उत्साह is equal to छेड़खानी। ए प्लस बी के होल स्क्वायर का जो एक्स्ट्रा टू ए बी है ना, मोदी सरकार के हिसाब से वही छेड़खानी है।
इनॉग्रल रन होता है, थोड़ा उत्साह ज़्यादा होता है, थोड़ा सा एक्साइटमेंट ज़्यादा होता है, तो कभी कभी छोटी घटनाएं हो जाती हैं।
तो लड़कियों के साथ चलती ट्रेन में छेड़खानी मोदी जी के हिसाब से छोटी मोटी घटना है। ऐसे लोगों को तो सीधे मंत्री बना देना चाहिए। वैसे भी ब्रजभूषण शरण वाली जगह खाली पड़ी हुई है भाजपा में।
तो कभी कभी छोटी घटनाएं हो जाती हैं, उनको उस तरह से देखना चाहिए।
चलती वंदे भारत में पहले ही दिन लड़कियों से बदसलूकी, वो भी भाजपाइयों द्वारा, एक ऐसी खबर थी जिस पर गेरुआ टोली के चेहरों का रंग उड़ गया।
वीडियो साक्ष्य साक्ष्य सबूत है, सबूत है, आपने नहीं किया सपोर्ट, let let सबूत है, मुकदमा करिए।
मजे की बात तो यह है कि हंगामा कर रहे सारे लोग हापुड़ में उतर गए। महामानव की शान में कसीदे पढ़वाने का सारा आइडिया धरा का धरा रह गया, हंगामे में निकल गया। इन्फ्लुएंसर्स भाजपाइयों पर धारा प्रवाह भाषा में श्लोक उलीचते हुए निकले। लेकिन जो गजब की बात है वो ये कि किसी ने किसी के खिलाफ पुलिस को कोई शिकायत नहीं दी। ना तो जिसने छेड़खानी का आरोप लगाया उसने, ना ही जिसने बदसलूकी का आरोप लगाया उसने, ना ही जिसने हंगामे का आरोप लगाया उसने। इस तरह merrut लखनऊ वंदे भारत की यात्रा के पहले दिन गाली गलौज, छेड़खानी, बदसलूकी, बेहयाई, धक्का मुक्की और हंगामे का भाजपाई कार्यक्रम सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article nineteen India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर लीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। हमारा ट्विटर हैंडल है article nineteen underscore India और मेरा ट्विटर हैंडल है नवीन जर्नलिस्ट। नमस्कार।